संजय दत्त की इस समय दिल की धड़कन बहुत तेजी से बढ़ गई है, क्योंकि Rohit Shetty ने Mumbai पुलिस के उस पुलिस ऑफिसर पर फिल्म बनाने का ऐलान कर दिया है जिसने संजय दत्त को जेल तक घसीट लिया था। उसी ऑफिसर ने संजय दत्त को गिरफ्तार करने की हिम्मत दिखाई थी। इस ऑफिसर का नाम है Rakesh Maria. अब Rohit Shetty इन्हीं की biopic बनाने जा रहे हैं। Rakesh Maria ने उन्नीस सौ तिरानवे Mumbai ब्लास्ट से लेकर Mumbai ताज अटैक तक में अहम भूमिका निभाई थी। Rakesh Maria ने अपनी ज़िंदगी में वो कारनामे किए हैं जिनके बारे में सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। Rakesh Maria को Mumbai में काम संभाले बाईस महीने ही हुए थे, लेकिन उन्हें Mumbai सीरियल ब्लास्ट केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के रूप में रखा गया। पुलिस ने जब साजिश में शामिल तीन लोगों को पकड़ा, उसके बाद जो नाम सामने आया वो चौंकाने वाला था, क्योंकि वो नाम था एक्टर संजय दत्त का। इसके बारे में मारिया ने अपनी किताब में लिखा है कि उन्हें ये नाम सुनने के बाद भरोसा ही नहीं था कि ये कैसे हो सकता है। उस वक्त संजय दत्त के घर पर तीन ए के फिफ्टी सिक्स राइफल, पच्चीस हैंड ग्रेनेड और एक नाइन एम एम की पिस्टल मिली थी। उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को संजय दत्त के फ्लाइट में उतरते ही Rakesh Maria ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद संजय दत्त को बड़ा झटका लगा था। तब संजय लगातार बोल रहे थे कि आप ये नहीं कर सकते, मेरी फैमिली इंतजार कर रही है, मुझे एक बार मिलने दीजिए। तब मारिया ने संजय दत्त से कहा था कि तुम अपनी कहानी खुद बताओगे या मैं बताऊं। संजय दत्त अपनी गलती मानने को तैयार नहीं थे, लेकिन बाद में संजय दत्त ने मारिया को सारी बात बताई, जिसके बाद उन्होंने सजा भी काटी। अब Rakesh Maria की जब कहानी सामने आएगी तो उसमें संजय दत्त का भी केस दिखाया जाएगा और हो सकता है कि इसमें ऐसे राज भी खुल जाएं जो लोगों को आज तक पता ही ना हो। फिलहाल तो इस फिल्म का ऐलान होते ही शायद सबसे ज़्यादा डर में संजय दत्त ही होंगे। अब बस लोगों को इस फिल्म के आने का इंतज़ार है। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।